शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।
बिजली बिल को लेकर नागरिकों में असंतोष के बीच महावितरण का एक और कारनामा सामने आया है। एक ही दिन की अवधि में ही एक ग्राहक का बिजली का बिल तीन सौ नब्बे रुपये बढ़ा दिया है। ग्राहक को पहले पाँच सौ चालीस रुपये का बिल जारी किया गया था, लेकिन अगले दिन यह बिल नौ सौ तीस रुपये का हो गया। लॉकडाउन के वजह से हो रही है बिजली बिल में गड़बड़ी। बिजली बिल को लेकर नागरिकों में असंतोष के बीच महावितरण का एक और कारनामा सामने आया। एक ही दिन की अवधि में एक ग्राहक का बिजली का बिल तीन सौ नब्बे रुपये बढ़ा दिया गया। इस ग्राहक को पहले पाँच सौ चालीस रुपये का बिल जारी किया, अगले दिन यह बिल नौ सौ तीस रुपये का हो गया। यहाँ के एक ग्राहक को दो जून को एसएमएस पर जानकारी दी गई कि उनका बिल तैयार है, उन्हें पाँच सौ चालीस रुपये भरने हैं। उन्होंने बिल को कंपनी की वेबसाइट से डाउनलोड कर लिया, लेकिन तीन जून को जब पैसे भरने के लिए पुनः अपना बिल, इस बारे में जब महावितरण से पूछा गया तो महावितरण का ये कहना है कि बिल तैयार होने के बाद गड़बड़ ध्यान में आई थी। तीस तारीख की सुबह बिल तैयार होती यह समझ आ गया था, लेकिन तब तक ग्राहक को एसएमएस जा चुका था। दोपहर में ठीक बिल भेज दिया गया। कंपनी का कहना है कि लॉकडाउन की वजह से रीडिंग को लेकर असमंजस होने पर यह समस्या खड़ी हुई। ग्राहक को पहले चार महीने की जगह तीन महीने का बिल भेजा गया। ऐसे सभी बिलों की कंपनी जांच कर रही है, लेकिन एक बात तो तय है कि शहर के नागरिक इस बढ़ते बिल से, इस बढ़ते बिल के साथ ही नागरिकों को कई दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। इस और महावितरण ध्यान दे और शहर के नागरिकों की यह समस्या तत्काल छुड़ाने में मदद करे, ऐसी गुहार अब शहर के नागरिक कर रहे हैं। महावितरण कार्यालय से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.